RCP Shing वो राजा हो सकते हैं, जिनके इड़गेृद सारे मोहरे उनकी रक्षा में लगे हुए हूए और हाल ही में मंत्री में रहे थे और राजसेभाकिस mida से मे रहे थे अभी उनकी तुरट-तुरट सत्ता उसे बाहर हुए है या कहा जा तो मंतरी पर उसे इस्तिफाव नहीं दिया, तो उनका हग तो बनता फनमा आना है, इसके पीछे का कारण क्या है, अगर नितीश कुमार जी को हम 15 साल तक सत्ता के सिफ पर रख सकते हैं, तो क्या नितीश कुमार जी भात्य जिन्तपाटी कहा तो सत्ता नहीं सोग त नमस्कार भारतला देख रहे आप, और ये रातुरात है, जहां अक्षर बिहार के उन सियासी घटनाओं पर चर्चा करते हैं, जिसका आसर बाद में होता है, घटना तो पहले घट जाती है, कल कई बड़े घटना हुए और उसके पीछले दिन देखें, तो उस दिन भी कई बड़ी घटना क्रम हुई, हाला कि कल की बात करें, तो जदिव में काफी कुछ हल चल रहा, और उसके पीछे बिहार की सियास्त में काफी कुछ हल चल रहा, बिहार का कोई ऐसा राजनेता नहीं होगा, जो अपने घर से नहीं निकला होगा, समी लोग घर से थे, लेकिन एक व्यक्ति घर से निकले, लेकिन वो पटना नहीं पहुचे, मांकि सभी लोग पटना पहुचे थे, वो व्यक्ति प्रधान मंत्री मोधी के खासम खास में है, नितीश कुमार के लिए खासम खास है, हाला कि आप बदल गया है, नितीश कुमार के खासम खास, लेकिन कही न कही यह समश्ट संदेश दे रहा था कि उनका पटना नहीं आना उसके पीछे कोई बड़ी रननीती है बाबा से आज जानेंगे आर सीपी सिंग के बाड़े में बाबा कल सभी लोगों को आपने देखा पूरू मंतरी के हजियत से तो बैठी सकते थे मोदी जी से काफी अच्छा र रहे हैं आज फिर मेरा गला बैठा हुगा इसलिए थोड़ा सा आवाज में दिक्कत होगी लेकिन युद्ध के मैदान में है तो लडाई यूरूर लड़ेंगे अक्सर आप देखते हो यह सतरंज के खेल में कि मोहरों को पिटवा दिया जाता है लेकिन राजा को बचा कर र ही है हमने एक खबर कल ही दिखाया था वह खबर यूही नहीं था उस खबर पर बहुत सरा चेंतन था हम लोगों ने घंटो संपादक नवानिशाजी के साथ जाथ बातचित किया था और भी कई राजनितिक दलके नेताओं से हमारी बातचित हुई थी उसके अधार पर यह ब बड़ी सुंदर कहानी कहते हैं नमन मिश्णाजी कि एक उंट था जो पहाड पर चल रहा था जब पहाड पर चल रहा थो तो नीचे के तरफ जब भी देखता था तो देखता है कि लूग कितने छोटे-छोटे हैं सारे जानवर एक दब बिल्कुल छोटे-चोटे हैं अचा करना जानते हैं क्या था। उसे अपने उचाई का एशास हो गया था। क्योंकि पहाड उससे बहुत उचा था। और जो भी जानवर नजरा रहे थे उसके समुकक्ष नजरा रहे थे। इसका सीधा सा मतलब है कि बिहार की राजनीत में भी अभी कई उंठ जो हैं वह पहाल के निशे आगए हैं 2020 के चुनावा में सबसे पहले तो इस राज्ये का जो सबसे उंचा उंठ था जिनको नितीश कुमार आप कह सकते हैं 2020 के चुनाव में भारते जंता पाटी ने और तेजस्वी आदो का अकेला एफोर्ट ने तीसरे नंबर पर लाग ख़़ा कर दिया ये पिछले 15 साल के इतिहास में पहली बार हुआ था कि नितिश कुमार सबसे फिसर्डी हो गए सबसे फिसर्डी हम इसलिए कह रहे हैं कि जो तीन बड़ी पाटियां है वो चुनाव लड़ी थी चार गठबंदर बने थे उस गठबंदर में सबसे कमजोड नितिश कुमार थे अब इन सारी बातों को ले करके नितिश कुमार मुख्यमंतरी तो बन गए लेकिन उसके बाद नितिश कुमार अक्सर एक्ट करते हैं एक सवाल आपसे हम पूछना चाहेंगे कि कहीं न कहीं नितिश कुमार जी को अक्सर यह एहसास होता है कि नितिश कुमार जी बिहार की राजनीत को डाएं और भाएं लेकर के चल सकते हैं बिना उनके कोई सरकार नहीं बन सकती है नित किसे कि 2014 हमेनी थी सुननेस paid 6ote 40 के शुनाम है उनकी दो सीटे ठी लो किस समाई ने एक्ट कैसे किया इस्तीफा देकर college इस्तीफा देकर यह सावित करने का कोशिश किया कि भीहार के गद्दी से उनको मतलब नहीं है भीहार के ल्जानिट से मतलब यह डिकास से मतलब है लेकिन ये उनका एक छलावा था क्योंकि अगर ये छलावा नहीं होता तो आठ महीने में जीतन रामाजी को सत्ता से नहीं उतारते हैं लेकिन ये जो संदेश हैं ये जो इतिहास के पन्नुप पर अंकित जो बिहार की राजनीत का काला उजला सफेद चिट्टी जो है ये कहीं न कहीं इसारा करता है जिए बिहार की राजनीत किस तरफ जा रही है तो जब ये सारी बाते हो गई तो उसके बाद पूरी तरह से एक चीज तो नजर आ गया कि नितिश कुमार जी सत्ता और कुर्सी दोनों अपने कभजे में रखना चाहते हैं और भारती जन्दपार्टी ये अब नहीं चाहती है कि इस तरह का एक्ट वो उनको करने दे क्योंकि भारती जन्दपार्टी के भीतर अब एक सवाल ख़ड़ा होने लगा है कि नितिश कुमार के पीछे हम क्यों चलेंगे याद होगा आपको आज से पांच दिन पहले भारती जन्दपार्टी के कारिकरम में जो बरिष्ट नेता हैं जो पुराने भाज़पाई हैं उन लोगों ने साफ तरीके से खुले मंज से ये कहा था कि नितिश कुमार जी के पीछे क्यों चल रहे है इसके पीछे कारण क्या क्या है अगर नितीश कुमार जी को हम 15 साल तक सत्ता के शिर्फ पर रख सकते हैं तो क्या नितीश कुमार जी भारतेजनतापार्टी कहां चाह continuar सबतके सकते हैं अब नितीश कुमार जी को इस थोच ना होगा है लेकिन हम बात कर रहे थे उस राजा के अभी जो है आप आप देखते हो यह कि राजा सिर्फ सत्रंज में एक नहीं होता है, दो राजा होते हैं दुनों तरफ से, नितिश कुमार जी को एक राजा तो अपमान लीजिए, लेकिन दूसरे पाले में कौन राजा है, ये जानना बहुत ज़रूरी है, तो संभावना है कि भारते जंदा प समर्थन कोंग्रेस ने भी दे दिया है, यहां तक कि AIM, AIM का जो कुनवा था, वो लगभग उनके साथ चलाया है, लेकिन वो तीसरा भी कोई है, जो राजा है, बिलकुल, तीसरा भी कोई है, जो राजा है, और उसकी बातचित, एक्दम प्लाइनिंग में जिस तरह से पूर आप इंकार नहीं कर सकते हैं, R.C.P. सिंग अपने पटना को छोड़ करके अपने गाउंपर हैं, क्योंकि वहाँ सर्विलांस पर आप उनको नहीं रख सकते हैं, कौन मिलने जा रहा है, यह आप पूरी तरह से नहीं समझ सकते हैं, इन सारी बातों को ले करके, जब R.C.P. स अपने गाउंपर लोगों से मिलना जिलना सुरू कर दिया हैं, और हम बार बार बता रहे हैं, कि R.C.P. सिंग के बहुत करीबी जो लोग हैं, उनसे आप फोन करके बात कर लिजिए और कुछ भी पूछ लिजिए आप, न तो फोन उपका उठाएंगे, और नहीं कुछ बात करने के लिए तैयारी हों करेंगे, अगर आपसे बहुत ज़्याद अप्रेम है, तो कहेंगे, ठीक है, हम थोड़ साब बीजी है, बात कर लेंगे, बड़ी अदब के साथ, लेकिन R.C.P. सिंग धीरे से घर से निकलते हैं, और जो कमजोण कड़ी है नितीश कुमार की, उस क सुमित सिंगिर अपने विभाग का काम बंद कर दिया है, दिके राजनीत में आपका बेक्तिकार जीवन नहीं होता है, सर्वजनिक जीवन होता है, और जब सर्वजनिक जीवन में आप होते हैं, तो कहीं न कहीं, एक चीज आपको करना पड़ता है, कि सर्वजनिक जीवन मे उनकी रक्षा में लगे हुए हैं हम बार बार इस बात को कह रहे हैं कि बिहार में एक राज्मितिक संभावना बहुत तेजी से बलवती हो रही है और उसकी चर्चा शुरू हो गई है राज्मित गलियारे में मीडिया जगत में भी अब धीरे धीरे इस बात की चर्चा सुरू हो गई है और यह चर्चा सबसे पहले भारत लाइब ने सुरू किया थी हम लोगों ने इस संभावनाओं पर विचार किया था तो आपको याद होगा कि हम लोगों ने कई संभावना दिखाई थी कोशिस किया था उस पर मंधन किये थे तो एक संभावना ये भी आई थी कि जब भारती जंतपाटी अलग-अलग राज्यों में किसी सरकार को पंश्यूत करने के लिए वहां के बिधायकों को इस्तिफाद दिलबा सकती है तो क्या बिहार में ये एक नहीं हो सकता है क्योंकि उ आर सिपी सिंग के करीबियों को ज्यादा संभावना व्यक्त की जा रही है कि नितीश कुमार जी का लेगेज बैगेज छोड़ करके जो कमी रह गई है एक तो जीतन राम मांजी उसकी कमी पूरा कर देंगी दूसरा अब जो सीट जो घट रहा है उस सीट को ले करके कही न कह रही नितीश कुमार के खेमे से कुछ लोगों को अपने कहने न करके या आर सिपी के पास भेज़ करके और सरकार बनाने का जुगाल भाप्ति जंदापार्टि करवा सकती है और आर सिपी इसिंग्ड को मैं इसलिए कहिन न कहिन पूरी तरह से चूप रखे हुआ है और आर स उत्षा सुरा चाहिए. उनका हग तो नहीं आए, इसके की कारण क्या हो सकता है? हमेशा युद्ध में आपने सबसे मजबूत महरे को छुपा कर रखा जाता है. कहीं RCP संग्व वही मोहरा ना बन के निकल जाए, इस बात की संभावना ज्यादा नज़रा रही है क्योंकि नितीश कुमार भी इस बात को ले करके सासंगीत है कि उनकी सत्ता चली न जाए क्योंकि उनके कल जो दो दिन पहले जो सताबदी समारों में उनका वहासन था उसमें नरेंद्र मोदी के आने को ले करके उन्होंने जितनी बार प्रार्षना किया जितनी बार उनका धन्यबाद दिया वह इस बात की तरफ दरसाता था कि वह कहीं न कहीं दो स्टेप बैक गए और ऐसी स्थिती में पूरा का पूरा आप समझ लिजेगा कि आर सीपी सिंग को अगर दूसरे क्खेमे का राजा बना करके अगर पूरा गेम चेक्मेट कर दिया जा तो कोई बड़ी बात नहीं रहना ये बात सपश्ट करता है कि आर सीपी सिंग को बड़े टास्क मिला गये है और प्रदार मंत्री कि मोधी को काम करने वाले लोग पसंद है उनके मंत्राले में जो लोग सही से काम करते हैं, वो 5 साल ठिक पाते हैं, वरना बीच में ही उन्हें अता दिये दाता हैं, हो जकता है? काम मिला हूँ, तो RCP SING उसकाम को करके ही सामने आना चाहते हूँ, देखना है होगा RCP के इस नई रन नीती और भारतिय जनता पाटी बिहार में आत्म निर्वर बनने की ओर लगतार अग्रसर है लेकिन बन नहीं पा रही है ये कब हो पाता है और खास तोर पे नितीश भाजपा के रिस्तों में जो करवाहाट है वो करवाहाट ऐसे ही चलती रह के निता सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर लिए ओजेगो घंटी बा उकराब बटन दबा देला से कुल सठीक और मारक ख़बर रुवा मुफ्त में मिल जाए अगर रुवा पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहता निता ज्वाइ बटन दबा दी पेटियम नमबर नोटकली 9386816700 धन्यवादी